नेताजी यानी कि Mulayam Singh Yadav के निधन के साथ ही Uttar Pradesh की सियासत के एक युग का समापन हो गया। तमाम नेताओं की तरह प्रतापगढ़ की कुंडा सीट से लगातार विधायक रहने वाले Raghuraj Pratap Singh उर्फ राजा भैया ने भी Mulayam Singh Yadav को श्रद्धांजलि दी है। एक दौर में Mulayam Singh Yadav के करीबियों में शुमार रहे राजा भैया ने कहा है, नेताजी सबका ख्याल रखने वाले शख्स थे, वो हमेशा जमीन से जुड़े नेता रहे। इतना ही नहीं, राजा भैया ने मायावती सरकार के कार्यकाल में अपने खिलाफ दर्ज मुकदमों का भी जिक्र किया और बताया कि कैसे Mulayam Singh Yadav की सरकार में उन्हें राहत मिली। राजा भैया ने कहा, नेताजी ने हमेशा पोटा का विरोध किया था। हमें उनकी सरकार बनने के बाद जेल से निकलने में आठ महीने लगे और उनका पूरा साथ मिला। राजा भैया ने कहा, नेताजी राजनीति से परे निजी रिश्तों का भी हमेशा ध्यान रखते थे। जन्मदिन से लेकर अन्य तमाम मौकों पर उनका आशीर्वाद मिलता रहता था। राजा भैया ने आगे कहा, मेरा उनसे भावनात्मक संबंध रहा है। अठारह सालों तक उनके साथ काम किया था। वो ऐसा व्यवहार रखते थे कि खाना तक लाते थे। कई बार देशी घी की बनी पूड़ियां, सब्जी और अचार लेकर आते थे। कहते थे समय पर इसे खा लेना। Mulayam Singh Yadav ने कभी आलस नहीं किया। सुबह छह बजे उठकर वो मॉर्निंग वॉक करते थे। धोती कुर्ता और चप्पल में ही टहलते थे। इसी दौरान वो लोगों से मुलाकात भी करते रहते थे। राजा भैया ने कहा कि Mulayam Singh Yadav की लोकप्रियता और व्यवहार समाजवादी पार्टी तक ही सीमित नहीं था। पार्टी के बाहर भी बहुत से दलों के नेता उनसे आत्मीयता रखते थे और सम्मान करते थे।